Hey everyone, welcome back. आज के इस वीडियो में हम हमारी पाइथन की एक्सरसाइज थ्री करने वाले हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि हमें इस एक्सरसाइज में क्या करना है। तो देखिए, सबसे पहले हमें दो वेरिएबल बनाने हैं और उस वेरिएबल में हमें दो स्ट्रिंग स्टोर करवानी है, जिसमें आप किसी भी इंसान का नाम या फिर आप जो चाहे वो स्ट्रिंग ऐड कर सकते हो। फिर सेकंड स्टेप में हमें क्या करना है, हमें उन दोनों वेरिएबल्स में जो स्ट्रिंग स्टोर करवाई है उन दोनों की लेंथ फाइंड आउट करनी है। तो लेंथ फंक्शन के बारे में मैंने आपको अभी तक नहीं बताया है, तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपको किसी भी स्ट्रिंग की लेंथ फाइंड आउट करनी है तो आप उसके लिए लेंथ फंक्शन का यूज़ कर सकते हो। फिर लास्ट स्टेप में आपको देखना है कि आपने जो दो वेरिएबल बनाए उसमें से जो नेम वन था क्या उसका लेंथ नेम टू से ग्रेटर है या नहीं, और अगर वो ग्रेटर होगा तो हमें ट्रू रिटर्न करेगा या फिर हमें फॉल्स रिटर्न करेगा। तो चलिए इसे परफॉर्म करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे दो वेरिएबल बनाऊँगा। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा name one is equal to B B और name two is equal to Rohit. अब मैंने यहाँ पे दोनों अलग-अलग लाइन में वेरिएबल क्रिएट किए हैं, लेकिन आप अगर चाहते हैं कि दोनों ही वेरिएबल आप एक साथ डिक्लेयर कर दे तो ऐसा करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, मैं इसे कमेंट आउट कर देता हूँ और यहाँ पे आप लिख सकते हैं नेम वन, फिर कॉमा लगा के name two, then equal to, और उसके बाद आप यहाँ पे लिख सकते हो बीबी, फिर अगेन कॉमा एंड यहाँ पे रोहित। इसे सेव कर दिया। तो देखिए यहाँ पे मैं अगर प्रिंट करूँ name one and print name two, अब अगर इसे मैं रन करूँ तो देखिए हमारा जो वेरिएबल था उसमें दोनों ही वैल्यू आ चुकी है। तो अब हमारा सेकंड स्टेप था कि हमें, अभी मैं इसे निकाल देता हूँ पहले। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन दोनों वेरिएबल की लेंथ फाइंड आउट करेंगे। तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, यहाँ पे हम और दो वेरिएबल बनाएंगे। यहाँ पे मैं लिखूंगा length underscore name one is equal to, यहाँ पे मैं लेंथ फंक्शन का यूज़ करूँगा और उसके अंदर मैं पैरामीटर पास करूँगा नेम वन। फिर अगेन मैं यहाँ पे एक और वेरिएबल बनाऊंगा जिसका नाम जिसका नाम लिखूंगा लेंथ अंडरस्कोर नेम टू, फिर लेंथ और उसके अंदर नेम टू। सेव कर देते हैं। अब देखिए लेंथ फंक्शन क्या रिटर्न करेगा, आप यहाँ पे देखो तो हमारे स्ट्रिंग में टोटल दो कैरेक्टर है। इसका मतलब ये होता है कि जो हमारा नेम वन है उसकी लेंथ होगी टू।
और ये जो हमारा नेम टू है उसके अंदर फाइव कैरेक्टर है, तो हमारे नेम टू वेरिएबल की लेंथ होगी फाइव। तो चलिए इसे मैं दिखाता हूँ आपको प्रिंट करके। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा प्रिंट, फिर नेम वन एंड यहाँ पे प्रिंट नेम टू। सॉरी, यहाँ पे मुझे लिखना है लेन अंडरस्कोर नेम वन। अब इसे रन करते हैं। देखिए यहाँ पे नेम वन की साइज है वो टू शो कर रहा है और नेम टू की लेंथ फाइव शो कर रहा है। तो अब इसे मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। तो अब हमें क्या चेक करना है कि क्या हमारी जो नेम वन वाला वेरिएबल है उसकी लेंथ हमारे नेम टू के वेरिएबल की लेंथ से बड़ी है या फिर छोटी है। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे प्रिंट, फिर length underscore name one variable और ग्रेटर देन का साइन लगाएंगे और यहाँ पे लेन अंडरस्कोर नेम टू। अब यहाँ पे जो मैंने ग्रेटर देन यूज़ किया है उसकी बात मैंने हमारी ऑपरेटर वाली वीडियो में कर दी है, तो अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो ये हमें रिटर्न में क्या देगा, अगर हमारा नेम वन की वेरिएबल की लेंथ बड़ी है नेम टू से तो हमें रिटर्न में ट्रू देगा, और अगर लेस है तो हमें रिटर्न में फॉल्स देगा। तो अब इसे रन करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें फॉल्स मिल चुका है, क्योंकि हमारा जो ये वेरिएबल था नेम वन उसकी लेंथ टू थी और हमारा नेम टू वाला वेरिएबल था उसकी लेंथ फाइव थी। मतलब हमारे नेम टू वेरिएबल की लेंथ नेम वन वेरिएबल की लेंथ से ज़्यादा थी। लेकिन अब अगर यहाँ पे मैं लिख दूँ bbcoder और अगर इसे सेव करके अब रन करूँ तो देखिए हमें यहाँ पे ट्रू मिल रहा है। तो ऐसा क्यों हुआ? देखिए हमने जब यहाँ पे bbcoder लिखा तो हमारे नेम वन वेरिएबल की जो लेंथ थी वो सेवन हो चुकी, क्योंकि इसमें टोटल सेवन कैरेक्टर आ गए। इस वजह से हमारा नेम टू की जो लेंथ थी वो नेम वन की लेंथ से छोटी हो गई, इसलिए हमें यहाँ पे ट्रू शो कर रहा है। तो आई होप आपको इतना समझ आ चुका होगा।